Welcome to Eternal Study Point. दोस्तों, WORLD MAP के अंतर्गत आज हम आप लोगों को पढ़ाएंगे australia महाद्वीप के बारे में। australia महाद्वीप के अध्ययन में हम लोगों को कौन कौन से टॉपिक कवर करने हैं, आइए इन टॉपिक पर एक नज़र डाल लेते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे oceania की। हम लोग जानेंगे oceania के कंसेप्ट को, इसके अंतर्गत कितने देश आते हैं, WORLD MAP में इसकी अवस्थिति, oceania का सबसे बड़ा एवं सबसे छोटा देश कौन सा है, इन सब के बारे में हम लोग जानेंगे। अगर हम दूसरे टॉपिक की बात करें तो दूसरा टॉपिक है australia का सामान्य परिचय। इसके अंतर्गत australia एक महाद्वीप है या द्वीप है, इसको पहले हम लोग जानेंगे। australia WORLD MAP में किस गोलार्ध में स्थित है, australia का अक्षांशीय एवं देशांतरीय विस्तार कितना है, australia से होकर कौन सी रेखा गुजरती है, australia के चारों ओर कौन कौन से सागर हैं, कौन कौन से जल संधियां हैं एवं कौन से पड़ोसी देश हैं। इस प्रकार से बहुत सारी जानकारी आप लोगों को australia महाद्वीप के बारे में आज के वीडियो में मिलने वाली है। अब तीसरे टॉपिक की बात करेंगे तो australia की भौतिक विशेषताएं। australia का फिजिकल अगर देखा जाए तो यह तीन भागों में बटा हुआ है। एक तो पश्चिमी पठार है और बीच में जो है मध्यवर्ती निम्न भूमि है और पूर्वोत्तर में ऊंची पहाड़ियां हैं। तो इनके वजह से वहाँ की जलवायु पर भी असर पड़ता है। पश्चिम की तरफ मरुस्थल है, पूर्व में काफ़ी भारी वर्षा होती है, कहाँ पर खेती होती है, इस सब के बारे में हम लोग आज डिटेल से अध्ययन करेंगे। चौथा टॉपिक है australia के प्रमुख मरुस्थल कौन कौन से हैं, पर्वत श्रेणियाँ कौन सी हैं और यह किस दिशा में कहाँ पर अवस्थित हैं। australia में कौन सी प्रमुख नदी है और झील, झील अगर है तो मीठे पानी की झील है कि खारे पानी की झील है। australia में प्रमुख पठार कौन से हैं, मैदान जैसे घास का मैदान को australia में डाउन्स मैदान कहते हैं। इन सब के भी हम लोग जानकारी australia महाद्वीप मैप के अध्ययन में पाएंगे। australia की जलवायु कैसी है, जैसे भारत की जलवायु मानसूनी है, उसी प्रकार australia की भी कोई ना कोई जलवायु होगी, तो यह हम अपने अगले क्रम में देखेंगे। australia की वनस्पति, australia में वन्य प्राणी जैसे कोआला अभी हाल में चर्चा में रहा है जब australia में australia के जंगल में आग लगी थी। australia में खनिज संसाधन कौन कौन से हैं, जैसे कुलगढ़ी में सोने की खान के लिए australia काफ़ी ज़्यादा प्रसिद्ध है। और वहाँ कृषि कितने, australia कितने भूभाग पे होता है तो मात्र चार परसेंट भूभाग पर होता है ये। और australia में पशुपालन जैसे भेड़ों का पालन बहुत अधिक किया जाता है। तो इन सब का हम लोग मैप में बारीकी से अध्ययन करने वाले हैं।
आइए WORLD MAP के अध्ययन में सबसे पहले हम australia के महाद्वीप में जानेंगे oceania के बारे में। किसके बारे में? oceania. यह जो मैप आप लोगों के सामने दिख रहा है ये पूरा जो है oceania के अंतर्गत आने वाले देश देश जो हैं दिख रहे हैं। Australia, New Zealand, melanesia, micronesia और POLYNESIA के सम्मिलित भाग को ही क्या कहते हैं? oceania कहते हैं। आ रहा है दोस्तों समझ में? oceania कहा जाता है। oceania में Australia, न्यूजीलैंड व न्यू गिनी के अलावा अनेक छोटे बड़े द्वीपीय क्षेत्र सम्मिलित हैं। इसमें Australia जो है यह सबसे बड़ा देश है, सबसे बड़ा देश है oceania का, और यहाँ पर स्थित है ये नौरू। यह oceania का सबसे छोटा देश है। तो दोस्तों याद रहेगा, oceania का सबसे बड़ा देश Australia और सबसे छोटा देश नौरू, सबसे जो oceania के अंतर्गत आने वाला देश है। और oceania में कुल बाईस देश आते हैं। कितने देश आते हैं? तो बाईस देश आते हैं। oceania में अधिकांश द्वीपों का निर्माण ज्वालामुखी उद्गार व प्रवाल कीटों द्वारा हुआ है। क्योंकि oceania के अधिकांश देशों की अवस्थिति भूमध्य रेखा के समीप है। क्यों भूमध्य रेखा के समीप है? क्योंकि पापुआ न्यू गिनी से ही यहीं से होकर के भूमध्य रेखा गुजरता है जीरो डिग्री, और Australia के मध्य से ये मकर रेखा गुजरता है। क्या बोलते हैं? मकर रेखा। तो इनके बीच की जो जलवायु वह कैसी रहेगी? उष्ण कटिबंधीय जलवायु रहेगी, और इसके नीचे शीतोष्ण कटिबंधीय शीतोष्ण कटिबंधीय जलवायु है। यहाँ पर उष्ण जलवायु, उष्ण कटिबंधीय जलवायु और शीतोष्ण कटिबंधीय जलवायु पाई जाती है। oceania के अधिकांश देशों की अवस्थिति भूमध्य रेखा के समीप है, अतः वहाँ उष्णकटिबंधीय जलवायु दशाओं की स्थिति पाई जाती है। न्यूजीलैंड व Australia के कुछ भागों को छोड़कर, क्योंकि यहाँ पर जो है शीतोष्ण कटिबंधीय जलवायु पाई जाती है Australia और न्यूजीलैंड में। अब हम बात करते हैं Australia की। Australia तो सबसे पहले हम देख लेते हैं WORLD MAP में Australia किस जगह अवस्थित है। तो अगर हम महाद्वीप की बात करें तो यह उत्तरी अमेरिका महाद्वीप है, यह दक्षिणी अमेरिका महाद्वीप है, यह अफ्रीका महाद्वीप है और यह एशिया एवं यह यूरोप। और इसके बाद सबसे छोटा महाद्वीप अगर है तो यह australia महाद्वीप है। यह australia महाद्वीप के अगर हम गोलार्ध की बात करें तो यह जो है दक्षिणी गोलार्ध में पूर्ण रूप से स्थित है। कहाँ पर स्थित है? दक्षिणी गोलार्ध में पूर्ण रूप से। तो australia पूर्ण रूप से दक्षिणी गोलार्ध में स्थित है। यह एशिया के दक्षिण पूर्व में स्थित है। अगर एशिया के सबसे पहले हम देख लेते हैं, जब दक्षिण पूर्व या उत्तर पश्चिम आता है तो बच्चों को बहुत ज़्यादा कन्फ्यूजन होता है कि किस डायरेक्शन में वो देश स्थित होगा। तो सबसे पहले हम देख लेते हैं इसी को। ये पूर्व दिशा है और ये पश्चिम दिशा है, ये दक्षिण दिशा है और यह उत्तर दिशा है। अगर हम इस डायरेक्शन की बात करें तो इसको बोलते हैं उत्तर पूर्व दिशा, इसको बोलेंगे दक्षिण दक्षिण पूर्व दिशा, इसको बोलेंगे दक्षिण दक्षिण पश्चिम दिशा और इसको बोलेंगे उत्तर पश्चिम दिशा। तो यह कह रहा है कि यह एशिया के यह एशिया है, एशिया महाद्वीप। तो एशिया महाद्वीप के क्या कह रहा है? दक्षिण पूर्व में, यानी कि इधर डायरेक्शन में। तो इधर डायरेक्शन में ही australia देश स्थित है। australia महाद्वीप की खोज का प्रथम प्रयास, अगर इसकी खोज की हम बात करें तो इसकी खोज जेम्स जेम्स कुक ने किया था। किसने किया था दोस्तों? तो australia की खोज जेम्स कुक ने किया था। यह पैसिफिक ओशियन और इंडियन ओशियन यानी प्रशांत महासागर और हिंद महासागर के बीच अवस्थित है कौन? australia देश, australia महाद्वीप। अगर हम इसके अक्षांशीय और देशांतरी विस्तार की बात करें तो ये australia का एक मैप है। तो ये अक्षांशीय रेखा हो गया और यह देशांतरी रेखा हो गया। तो यह एक सौ चौदह पूर्व से एक सौ चौवन पूर्वी देशांतर एवं दस अंश दक्षिण से चालीस अंश दक्षिणी अक्षांश तक स्थित है। यानी कि अक्षांश रेखा दस से चालीस और देशांतर रेखा एक सौ चौदह से एक सौ चौवन के बीच में कौन देश है? तो australia देश या australia महाद्वीप स्थित है।
Australia विश्व का सबसे बड़ा द्वीप है। क्या है यह? यह विश्व का विश्व का सबसे बड़ा सबसे बड़ा द्वीप है एवं सबसे सबसे छोटा महाद्वीप है। क्या हमने दोस्तों बताया? यह विश्व का सबसे बड़ा द्वीप है एवं अगर महाद्वीप के नज़रिए से देखा जाए तो सबसे छोटा महाद्वीप है। आशा करता हूं कि आप लोगों को समझ में आ रहा होगा मैप के द्वारा। विश्व में australia ही एकमात्र ऐसा देश है जो पूरे महाद्वीप पर फैला हुआ है, इसलिए इसे क्या बोलते हैं? द्वीपीय महाद्वीप। क्यों बोलते हैं दोस्तों? क्योंकि यह पूरे महाद्वीप पर फैला हुआ एकमात्र देश है australia, इसलिए इसे द्वीपीय महाद्वीप की संज्ञा दी जाती है। अगर हम क्षेत्रफल की बात करें तो क्षेत्रफल की दृष्टि से क्षेत्रफल की दृष्टि से australia भारत से दो गुना बड़ा है। कितना बड़ा है? तो दो गुना बड़ा है भारत से australia, एवं क्षेत्रफल के आधार पर विश्व का छठवां बड़ा देश है australia. अगर हम क्षेत्रफल की बात करें तो क्षेत्रफल क्षेत्रफल की दृष्टि से विश्व में छठवां सबसे बड़ा देश है। कितना बड़ा देश है? तो छठवां सबसे बड़ा देश है। अब बात करते हैं मकर रेखा की। तो मकर रेखा australia को दो भागों में विभाजित करता है। कितने भागों में? तो दो भागों में विभाजित करता है। यहाँ पर आप देखिए ये मकर रेखा है, तो दो भागों में विभाजित करती है, अर्थात यह australia के लगभग मध्य से होकर गुजरती है। इसलिए उत्तरी australia उष्णकटिबंधीय, उत्तरी australia उष्णकटिबंधीय, यह उत्तरी भाग है australia का, और इसके नीचे यह कौन सा भाग है? तो यह दक्षिणी भाग है। तो उत्तरी भाग में उष्णकटिबंधीय जलवायु पाई जाती है और दक्षिणी भाग में शीतोष्णकटिबंधीय जलवायु पाई जाती है। ओके दोस्तों, अब हम आगे बढ़ते हैं। australia महाद्वीप के अधिकांश क्षेत्रों में कम वर्षा तथा जल की सीमित उपलब्धता होने से इसे प्यासी भूमि की देश भी कहा जाता है। क्यों कहा जाता है? क्योंकि बारिश बहुत कम होती है, इसे क्या कहा जाता है? प्यासी भूमि वाला देश, प्यासी भूमि का देश की संज्ञा इसे दिया गया है। यह विश्व का सबसे छोटा और सबसे कम जनसंख्या वाला महाद्वीप है। सबसे कम जनसंख्या वाला महाद्वीप है ये।
अब हम इसके चारों तरफ जो सागर हैं, जल संधियां हैं, इनकी अब हम चर्चा करते हैं। तो australia महाद्वीप के उत्तर में कौन सा सागर है? तो अराफुरा सागर है। कौन सा सागर है? तो अराफुरा सागर। और उत्तर में ही कौन सा खाड़ी है? तो कार कारपेंट्रिया की खाड़ी है। ये जो है ये कारपेंट्रिया की खाड़ी है और ये अरल अराफुरा सागर है। तथा दक्षिण में दक्षिण में ये उत्तर है, ईस्ट वेस्ट नॉर्थ साउथ। तो तो इसके दक्षिण में कौन सा खाड़ी है? तो great great Australian great Australian की खाड़ी है। ग्रेट ऑस्ट्रेलियन की खाड़ी है। इसको खाड़ी को बाइट भी बोलते हैं, ग्रेट ऑस्ट्रेलियन बाइट या ग्रेट ऑस्ट्रेलियन की खाड़ी। एवं इसके उत्तर पूर्व में, उत्तर ये देखो उत्तर ये पूर्व है, तो इधर ऐसे डायरेक्शन में जाएंगे तो उत्तर पूर्व में क्या है, यहाँ पर है, इसको बोलते हैं great great barrier great barrier reef. और साथ ही यहाँ पर कौन सा सागर है? तो यह है कोरल सागर। कौन सा सागर है? तो कोरल सागर है। अब इसके हम उत्तर पश्चिम में बात करेंगे तो यह पश्चिम है या उत्तर है, तो इसके उत्तर पश्चिम में कौन सा सागर है? तो यहाँ पर सागर का नाम है तिमोर सागर। तिमोर सागर कौन सा सागर है? तो तिमोर सागर है। तथा इसके दक्षिण पूर्व में, दक्षिण पूर्व यानी कि ये दक्षिण है ये पूर्व है, तो दक्षिण पूर्व में कौन सा सागर है? तो यहाँ पर तस्मान सागर है। कौन सा सागर है? तो तस्मान सागर है। यह तस्मान सागर, सागर का नाम तस्मान क्यों पड़ा? क्योंकि यहीं पर एक द्वीप है australia का ही, जिसका नाम है तस्मानिया। क्या नाम है? तो तस्मानिया। अब हम बात करेंगे दक्षिण पूर्व में तस्मानिया एक पर्वतीय द्वीप है। यह कैसा द्वीप है? पर्वतीय द्वीप है जो तस्मान सागर में स्थित है। australia जो हम लोग देख रहे हैं आज, यह australia प्राचीनतम भूखंड गोंडवाना लैंड का हिस्सा था। किसका हिस्सा था? तो यह गोंडवाना लैंड का हिस्सा था, गोंडवाना लैंड का हिस्सा था। australia को समतल मैदानों की धरती भी कहा जाता है। एक तथ्य यह है कि समतल समतल मैदानों की समतल मैदानों की धरती भी कहा जाता है australia को।
साथ ही यह सबसे समतल एवं निम्न उच्चावच वाला महाद्वीप है। australia एक सुगठित आकृति वाला महाद्वीप है। australia के उत्तर पूर्व तट के साथ साथ australia के उत्तर पूर्व ये उत्तर पूर्व australia के उत्तर पूर्वी तट के साथ साथ समुद्र में एक प्रवाल भित्ति है जिसे ग्रेट बैरियर रीफ कहते हैं, महान प्रवाल भित्ति। यह विश्व की सबसे लंबी प्रवाल भित्ति है जिसकी लंबाई कितनी है? उन्नीस सौ किलोमीटर लंबाई है, जो विश्व में सबसे लंबी बैरियर रीफ है। अब हम australia के बारे में कुछ बता रहे हैं कि australia australia का क्षेत्रफल कितना है। australia का क्षेत्रफल है छिहत्तर लाख बानवे हजार चौबीस वर्ग किलोमीटर इसका क्षेत्रफल हो गया। australia की राजधानी australia की राजधानी है कैनबरा। australia का आकार तो यह विश्व का छठवां सबसे बड़ा देश है, सातवां अपना देश भारत है। इसकी अवस्थिति इसकी अवस्थिति की बात करें तो यह हिंद महासागर एवं प्रशांत महासागर के बीच में स्थित है। australia को द्वीपीय महादेश या द्वीपीय देश की संज्ञा दी जाती है। इस देश का विस्तार अधिक क्षेत्रफल में होने से इसे छह स्वशासी राज्यों व दो केंद्र शासित क्षेत्रों में बांटा गया है। अगर हम australia के कुछ और तथ्य की बात करें तो यहाँ मानव जातीय मानव जातीय वर्ग मानव जातीय वर्ग में सत्तान बानवे परसेंट जो है गोरे लोग हैं, सात परसेंट एशियाई लोग यहाँ निवास करते हैं और एक परसेंट मात्र आदिवासी यहाँ के हैं जो मरुस्थल में रहते हैं। अगर यहाँ की सरकार की बात करें तो यहाँ सरकार कैसी है? संघीय संसदीय लोकतंत्र है और संवैधानिक राजशाही। यहाँ जल की मात्रा कितनी है? तो जल की मात्रा मात्र जीरो दशमलव आठ नौ सात है। और यहाँ का मुद्रा, अगर हम मुद्रा की बात करें तो मुद्रा यहाँ की है Australian Australian dollar A D यहाँ की मुद्रा है।
यदि हम इसके पड़ोसी देशों की बात करें, australia के पड़ोसी देश की, तो इसके उत्तर में इसके उत्तर में यानी कि इधर इधर कौन सा देश है, तो इसके उत्तर में है इंडोनेशिया, इंडोनेशिया देश है। पूर्वी तिमोर, यहाँ पर जो है Papua New Papua New Guinea है। उत्तर पूर्व में यानी कि इधर उत्तर इधर पूर्व है, तो उत्तर पूर्व में यहाँ पर सोलोमन सोलोमन द्वीप है तथा वानुअतु, न्यू कैलिडोनिया। और दक्षिण पूर्व में दक्षिण पूर्व में यहाँ पर जो है न्यूजी न्यूजीलैंड देश स्थित है। अब हम बात करते हैं australia के राज्य और दो केंद्र शासित प्रदेश की। तो australia के स्वशासी राज्य हैं पश्चिमी australia, दक्षिणी Australia, New South Wales, Queensland, Victoria और तस्मानिया। यह जो हैं छह स्वशासी राज्य हैं। और इनकी राजधानी की हम बात कर लें तो यह पश्चिमी australia की राजधानी Perth है और क्वींसलैंड की राजधानी यहाँ पर स्थित है जिसका नाम है ब्रिस Brisbane. और New South Wales New South Wales की राजधानी यहाँ पर स्थित है, इसका नाम है Sydney. क्या नाम है दोस्तों? Sydney. दक्षिणी australia, इसकी राजधानी यहाँ पर स्थित है, इसका नाम है एडिलेड। और तस्मानिया की राजधानी है होबार्ट। क्या नाम है? होबार्ट। और यह रहा कैनबरा जो australia की राजधानी है। और उत्तरी प्रदेश का जो राजधानी है इसका नाम है डार्विन। तो छह स्वशासी राज्य हो गए। और अगर केंद्र शासित प्रदेश की बात करें तो केंद्र शासित प्रदेश दो हैं, एक है उत्तरी प्रदेश, यह यूटी हो गया, और एक हो गया कैनबरा। तो दो केंद्र शासित प्रदेश हैं, एक जो है उत्तरी प्रदेश हो गया और दूसरा कैनबरा। और यह छह स्वशासी राज्य हो गए, पश्चिमी australia, दक्षिणी Australia, Queensland, New South Wales, Victoria, Tasmania.
दोस्तों एक चीज़ छूट गया है यहाँ पर, ये जो यहाँ पर न्यू गिनी है, पपुआ न्यू गिनी, तो Australia पपुआ न्यू गिनी के बीच में टॉरेस जल संधि है। कौन सी जल संधि है? टॉरेस जल संधि। यह टॉरेस जल संधि क्या करती है? पपुआ न्यू गिनी को Australia से अलग करती है, लेकिन अराफुरा और कोरल सागर को जोड़ती है। इसी प्रकार से यहाँ पर है बास जल संधि। कौन सी जल संधि? तो बास जल संधि, जो Australia और तस्मानिया द्वीप को अलग कर रही है, लेकिन तस, तस्मान सागर और यहाँ पर हिंद महासागर को जोड़ रही है। तो दोस्तों आशा करता हूँ कि आज के Australia महाद्वीप मैप में आप लोग बहुत कुछ सीखे होंगे, बहुत अच्छा लगा होगा आप लोगों को मैप पर इस तरीके से सीखने में। अब हम मिलते हैं अपने अगले वीडियो में और उसमें देखेंगे हम Australia की भौतिक विशेषताएं कौन-कौन सी हैं। तो दोस्तों आप लोग अपना ख्याल रखिएगा। Thank you for watching video. Like, share and subscribe my channel.